Hello everyone, this is Sachin Rana here, welcome to my new video. इस वीडियो के अंदर हम लोग करने वाले हैं fries Rearrangement, साथ में JEE Advanced के पीवाईक्यूज, साथ में जो हमारे पास पिछले लेक्चर में हम लोगों ने friedel क्राफ्ट किया था उसके पीवाईक्यूज नहीं किए थे, वो भी हम आज के लेक्चर में करेंगे। साथ में Clemmensen reduction, Wolff Kishner reduction and ionic carbide से कैसे हम हाइड्रोकार्बन बना सकते हैं वो भी इस लेक्चर के अंदर हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे स्टार्ट करना चाहेंगे fries Rearrangement reaction के साथ। तो हेडिंग डाल लीजिए Fries Rearrangement reaction, Fries Rearrangement reaction. ठीक है, डायरेक्टली mechanism के साथ स्टार्ट करते हैं। जैसे मैं आपको mechanism दिखाऊंगा आप बोलोगे यार इसमें से तो बहुत सारी चीज़ें आपने पहले ही कवर करके रखी हैं। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल सेम रिएजेंट है friedel क्राफ्ट वाला ही। ठीक है, तो यहाँ पे होता क्या है, हम एक्चुअल में एस्टर्स के साथ ऑपरेट करते हैं, इसलिए मैंने पिछली बार एस्टर्स के ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं किया था। ठीक है, कुछ लोगों के कमेंट्स भी थे कि एस्टर्स वाला नहीं बताया, इसलिए नहीं बताया because वो यहाँ पे क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे कोई एस्टर लेता हूँ, let me से ये एक एरोमेटिक लिया गया है, इसके साथ में जो रिएजेंट है वो हमारे पास है A L C L three एवं हीट, तो क्या प्रोडक्ट बन के आ रहा है समझते हैं। तो बहुत ही सिंपल सा mechanism है, सेम mechanism है जो आप पहले देख चुके हो। यहाँ पे क्या होगा, सिंस एल्यूमिनियम के पास वेकेंट ऑर्बिटल है, एक सेकेंड सही, हाँ एल्यूमिनियम के पास वेकेंट ऑर्बिटल है, तो वंस अगेन क्या होगा, वेकेंट ऑर्बिटल एक इलेक्ट्रोफाइल की तरह बिहेव करेगा, उसके ऊपर एक न्यूक्लियोफाइल हमला करने वाला है, एज सिंपल एज that, वो यहाँ पे होने वाला है। तो क्या हो जाएगा, ये वेकेंट ऑर्बिटल है, ये न्यूक्लियोफाइल है, इसने हमला कर दिया इसके ऊपर, तो यहाँ से हमारे पास बन जाएगा O A L C L three minus plus C double bond O C H three. Clear है सभी को? सिंपल, ये ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। ऑब्वियसली आप पूछ सकते हैं कार्बोनाइल वाली भी हमला कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, लेकिन दोनों रेजोनेंस में तो इतना फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन carbonyl will be preferable to attack. उसके बाद क्या हो जाएगा, बिल्कुल समझे आप, ओ के ऊपर प्लस है मतलब भयंकर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट है, इलेक्ट्रोनेगेटिव है, तो खींचेगा अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, एग्जैक्टली। तो यहाँ पे भी ये अपनी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को खींच लेगा। इतने टाइम से हम सेम ही चीज़ पढ़ रहे हैं। तो यहाँ से हमारे पास बन जाएगा benzene O A L C L three minus and साथ में बन के आ जाएगा असाइलोनियम आयन। और जैसे असाइलोनियम आयन बन गया, हमारे पास एक न्यूक्लियोफाइल प्रेजेंट है, तो उस न्यूक्लियोफाइल के ऊपर हो जाएगा इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन। तो यहां से हमारे पास बन जाएगा बेंजीन। कौन सी पोजीशन? बाय डिफॉल्ट हमें लगता है कि पैरा पोजीशन, लेकिन ऑर्थो भी तो पॉसिबल हो सकती है ना। मैं ग्रुप बनाता हूँ, रुक जाना उसके लिए। ऑर्थो भी पॉसिबल हो सकती है because at the end of the day ortho para directing group है।
एंड साथ में जो यहाँ से H निकला वो कहाँ जाएगा, O के साथ लगने के लिए OH बन जाएगा। सिमिलरली जो यहाँ से H निकला वो इधर जाके OH बना देगा। तो ये प्रोडक्ट्स हमारे पास पॉसिबल हैं, that is ortho एवं पैरा प्रोडक्ट। अब मेरा क्वेश्चन ये है, ठीक है, यहाँ तक तो आपको लग रहा है सिंपल है ना, बिल्कुल कोई दिक्कत नहीं है किसी को। तो ऑब्वियसली ये ही reaction है, इतना सा ही reaction है। लेकिन और इंटरेस्टिंग खेल कहाँ पे स्टार्ट होता है कि इन दोनों में से मेजर प्रोडक्ट कौन सा होना चाहिए। अगर आप बोल रहे हो पैरा, बिल्कुल सही है, लेकिन कब सही है? जब हम बात कर रहे होते हैं लो टेम्परेचर। अब लो टेम्परेचर हाई टेम्परेचर के अगले पेज पे बताऊंगा, लेकिन जो पैरा होता है वो काइनेटिकली कंट्रोल्ड है, इसलिए वो लो टेम्परेचर पे मेजर बन जाता है। मतलब जो अभी तक हम करते आ रहे थे वही हो रहा है। लेकिन लॉजिकली समझो, हाई टेम्परेचर है, मैंने आपको बहुत बार बताया भी है, हाई टेम्परेचर पे कौन एग्जिस्ट कर पाता है? जो चीज़ ज़्यादा स्टेबल होगी। एंड यहाँ पे ज़्यादा स्टेबल कहाँ है? ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक में क्या होता है, अगर हमारे पास बॉन्ड्स बनते हैं तो स्टेबिलिटी बढ़ती है, because molecule all ऐसे रहता है चिपक के। तो यहाँ पे जो हमारे पास OH है वो इस कार्बोनाइल के साथ इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर रहा होगा, और जैसे वो इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग कर रहा होगा उसकी स्टेबिलिटी बढ़ रही होगी। क्या ये आपको समझ आ रहा है क्यों? ठीक है, इनऑर्गेनिक में हाइड्रोजन बॉन्डिंग बहुत डिटेल में केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ाया जाता ही है, उसी का बस ये एप्लीकेशन है आपके पास, जहां पे ये वाला प्रोडक्ट ऑर्थो वाला हाई टेम्परेचर पे मेजर बन के आ जाता है। तो it is major at high temperature, chelation हो रहा है, ज़्यादा स्टेबल प्रोडक्ट हमारे पास बन के आ रहा है। ठीक है, समझ आ रहा है? इसको लिख लीजिए पहले, इस वाले पेज को एक बार पॉज करके अगले पेज पे हम आपको इसको अच्छी तरह लिखवा देते हैं, हाई टेम्परेचर लो टेम्परेचर क्या है। लॉजिक समझ आ रहा है ना? आप बोलोगे यहाँ पे भी तो intra intermolecular hydrogen bonding possible है। मेरे भाई जब मोल ही एक होगा तो इंटरमोलिकुलर पॉसिबल कैसे होगा? इंटरमोलिकुलर तो तब पॉसिबल होता है ना जब एक दो तीन चार ऐसे बहुत सारे बैठे हों साथ में। जब यहाँ पे वन मोल है तो उसमें इंट्रामोलिकुलर ज़्यादा स्टेबल बन जाएगा, इसलिए हाई टेम्परेचर पे वो मेजर बन के आ जाता है। इंटरेस्टिंग पॉइंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पे। तो ऐड कर लीजिए इसकी थ्योरी, लिखिए नोट्स के अंदर थ्योरी, एक ही थियोरेटिकल पॉइंट है, लिखिए, बाकी सब friedel क्राफ्ट का ही कॉपी पेस्ट है। Theory number one, if if the temperature is greater than 100 degree Celsius, तो ये मतलब है लो हाई टेम्परेचर का। ठीक है, समझ आ रहा है? 100 डिग्री से ज्यादा मतलब हाई। तो then ortho product is the major product, then ortho product is the major product, major product due to due to the intramolecular hydrogen bonding, due to the intramolecular hydrogen bonding. Second point लिखिए, if temperature is less than 100 degree Celsius, मतलब लो टेम्परेचर हम मान रहे हैं उसको, then, then para product is the major product, as simple as that. Then para product is the major product. I hope ये भयंकर इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको क्लियर हो गया हो। अब यहाँ पे डाउट आता है लोगों को, जो पुराने बैचेस में भी आया है, कि टेम्परेचर मेंशन्ड ना हो तो कौन सा मेजर लेने का है अपन को, कौन सा होगा, तब हम इसको बाय डिफॉल्ट मेजर प्रोडक्ट बता दें। देखो इतना एक्सपीरियंस हो गया ना पढ़ा पढ़ा के कि आपके क्वेश्चन डाउट आने से पहले सारे आंसर हो जाते हैं, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट ये मेजर बनेगा, क्यों? Because at the end of the day better bonding present है ना, एंड पूरी ऑर्गेनिक पूरी इनऑर्गेनिक क्या चाहती है, स्टेबिलिटी, इसलिए बाय डिफॉल्ट हम ऑर्थो वाले को ही मेजर बना के आ जाएँगे, ठीक है। लिख लीजिए भाई साहब इसको पॉज करके। अब चलते हैं क्वेश्चंस के ऊपर, उसी के द्वारा आपको क्लैरिटी मिलेगी। आइए क्वेश्चन नंबर वन आपके स्क्रीन के ऊपर एक बार मैं देख लेता हूँ माइक चल रहा है नहीं, पिछली बार एंड एंड में माइक बंद हो गया था। हेलो हेलो, ठीक है। आइए नंबर ए क्वेश्चन ट्राई करिए। एक आपके पास एस्टर दिया गया है, A L C L three एवं हीट क्या होना चाहिए। तो सबसे पहले सेम चीज, वेकेंट ऑर्बिटल लोन पेयर ने हमला किया, तो यहाँ पे बन जाएगा A L C L three minus O plus, oxygen भयंकर इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट बन गया, अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को खींच के ले गया। तो यहाँ से हमारे पास बन के आ जाएगा असाइलोनियम आयन, ठीक है। पहला क्वेश्चन, इसलिए पूरा mechanism एक बार दिखा रहा हूं आपको भी आना, mechanism आना बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्रोडक्ट तो कोई भी तुक्के मार के बना लेता है, ठीक है, लेकिन आपको mechanism ढंग से आना चाहिए, बिकॉज अगर अच्छा क्वेश्चन आया, फंसाने वाला क्वेश्चन आया, तब mechanism बेस्ड ही आता है हमेशा, ठीक है। एंड मैं आपको आज Clemmensen एंड Wolff Kishner में भी इतने अच्छे क्वेश्चंस कराऊंगा, क्या बोलोगे भाई साहब ऐसा भी होता है, तो तब आपको और सीखने को मिलेगा। अच्छा ये बन गया, अब क्या हो जाएगा, इसके ऑर्थो पे हमला हो जाएगा ना, by default ortho, because by default हमेशा हीट तो लेना ही पड़ता है अपन को पानी को सिस्टम से निकालने के लिए। क्यों निकालना पड़ता है पानी को सिस्टम से, लिटरली पिछले लेक्चर में आपको बताया है। तो यहाँ पे बन के आ जाएगा C double bond O, and जो ऑर्थो पोजीशन से हाइड्रोजन निकला वो इस ऑक्सीजन के साथ जाके लग जाएगा, तो यहाँ पे हमारे पास बन जाएगा O H, stabilised due to intramolecular hydrogen bonding. ये हमारे पास Fries Rearrangement है। अच्छा आपको Homework टेलीग्राम पे भिजवा दिया था मैंने, तो वो कर लेना, ठीक है। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन से Homework है। नेक्स्ट नंबर बी करिए ट्राई, A L C L three heat क्या बनेगा। सबसे पहले ना असाइलोनियम आयन सही बनाया करो, ओके, ये असाइलोनियम बन जाएगा। अब जैसे असाइलोनियम बना, यहाँ पे तो भाई ऑर्थो ऑर्थो ब्लॉक्ड है। अब कोई अगर बोल रहा है कि ऑर्थो पे हमला होगा तो प्लीज अंडरस्टैंड आप क्या मिस्टेक कर रहे हो। तो वहां पे हमारे पास ई एस करवा के सब्सटीट्यूशन नहीं हो पाएगा ना, इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्सटीट्यूशन नहीं हो पाएगा बिकॉज एच है ही नहीं रिमूवल के लिए। तो यहाँ पे हमें पैरा पे ही हमला करना पड़ेगा, जो फाइनल प्रोडक्ट बन के आ जाएगा। अच्छा, क्या आपको समझ आ रहा है ये फिनॉल के प्रिपरेशन के लिए भी इंटरेस्टिंग चीज है? क्यों? बिकॉज यहाँ से आप फिनॉल्स भी बना सकते हो। तो अल्कोहल्स, फिनॉल्स एंड ईथर्स में जो फिनॉल्स चैप्टर है उसके अंदर आपके पास ये चीज़ काम आ सकती है, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आगे चलते हैं, नंबर सी पे आइए। AlCl3 हीट, क्या मेजर प्रोडक्ट हमारे पास बन के आ रहा है ये पूछा गया है, करते हैं ट्राई। तो ये है AlCl3 माइनस प्लस, ये खींच लेगा, असाइलोनियम बन गया। फिर क्या हो जाएगा, सिंस ऑर्थो ब्लॉक्ड है तो पैरा पे हमला हो जाएगा, फंस गए आप। बहुत सारे लोगों ने ये किया होगा और ये आंसर लाए होंगे, गलत आंसर है। पैरा कहाँ से ब्लॉक्ड है, ये मेरे ऑर्थो कहाँ से ब्लॉक्ड है मेरे भाई, ये तो ड्यूटीरियम है ना। ड्यूटीरियम क्या होता है, हाइड्रोजन का आइसोटोप। तो प्रैक्टिकली वो हाइड्रोजन ही प्रेजेंट है, क्या वो पहले नहीं प्रेजेंट हो रहा था? बिल्कुल हो रहा था। इसका मतलब ये थोड़ी कि ब्लॉक्ड हो गया, ठीक है। तो जल्दबाजी में क्वेश्चन को गलत मत करिए। ओके, तो क्या होगा वो समझते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास यहाँ बन जाएगा O A L C L three minus deuterium deuterium and साथ में जो असाइलोनियम आयन है, इन दोनों को मैं अलग क्यों बना रहा हूं, बिकॉज इसमें आप एक बारीक सी गलती कर सकते हैं। ये बन जाएगा। अब उसके बाद जब वो ऑर्थो पे हमला करेगा तो क्या निकलेगा, माइनस डी प्लस होगा ना, instead of minus H plus, जैसे ई एस के टाइम पे होता है। और वो डी कहाँ जाके लगेगा, ऑक्सीजन के ऊपर, तो ओ डी बन जाएगा। तो यहां से हमारे पास बन जाएगा O D deuterium C double bond O, acylonium जाके लग गया एंड हेंस ये प्रोडक्ट बन गया। आया समझ या नहीं आया क्या चल रहा है, ठीक है। तो गलती नहीं करनी है जल्दबाजी में। Deuterium is not an alkyl group या कोई भारी भरकम ग्रुप, बस वो नॉर्मल सा हाइड्रोजन का आइसोटोप है, ठीक है। ओके, आगे चलते हैं, पॉज करके लिखते रहना जैसे पेज एंड होता है। Number D, number D, okay, ये दिया गया है, साथ में acylonium AlCl3 heat A CH3Cl AlCl3 B। तो ए क्या बनेगा, ए हमारे पास बन के आ जाएगा ये।
गलत आंसर। स्टार मार्क करिए, ये फ्यूचर एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, ये क्लेडन का क्वेश्चन है, आईआईटीज में पढ़ाया जाता है, ये फ्यूचर एक्सपेक्टेड क्वेश्चन रहेगा और जिस साल आएगा मैं क्रेडिट ले जाऊंगा, ठीक है, कि मैंने पढ़ाया। अब ऐसा क्यों होता है उसके लिए मैं आपको डायरेक्टली क्लेडन पे ही लेके जाना चाहता हूँ, ठीक है। वाई टू डू इधर उधर की बकवास। ये आपके पास क्लेडन का स्क्रीनशॉट है जिसमें क्या बोला गया है, ध्यान से देखना। ए बी सी प्रोडक्ट्स बन रहे हैं। उन्होंने बोला कि ए जो हम एक्सपेक्ट कर रहे थे, ये एक्सपेक्टेड था ना मेजर, वो एक्चुअल में माइनर प्रोडक्ट बन के आ रहा है। क्लेडन का क्वेश्चन है ये, future expected. And tertiary butyl benzene हमारे पास भी और एक्स्ट्रा माइनर बन रहा है जो उन्होंने लिखा है, but the major product is the substituted ketone number C. तो क्या आपने देख लिया क्वेश्चन क्या है? अब इसको मैं समझाता हूँ वापस हमारे पेज के ऊपर आके, ठीक है। आइए पेज के ऊपर वापस, इसको फ्यूचर एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के अंदर रखना है आपको, because syllabus के अंडर का ही है, बल्कि friedel क्राफ्ट acylation का ही है, कोई नई चीज़ नहीं है। अब होता क्या है समझना, इसके लिए आपको वंस अगेन आना चाहिए क्या, ली चैटलियर्स प्रिंसिपल, केमिकल इक्विलिब्रियम, कक्षा ग्यारहवीं। तो होता क्या है कि जब भी कोई सिस्टम से अगर गैस एस्केप कर सके तो वो सिस्टम हमेशा ही फॉरवर्ड डायरेक्शन में जाना प्रेफर करेगा। क्यों? Because सोचना लॉजिकली, आपने पानी उबाला, पानी और चीनी, तो पानी उड़ गया, तो जब वो उड़ गया बाहर चला गया तो वापस कभी नहीं आ पाएगा ना, तो वो इरिवर्सिबल reaction हो जाएगा, मतलब हमेशा फॉरवर्ड के लिए फीजिबल होगा। बस यहाँ पे भी सेम चीज़ हो रही है। होता क्या है कि जब हमारे पास असाइलोनियम आयन बनता है तो वो ये बन जाता है आफ्टर डूइंग ए एल वो सब, ठीक है। चलो ये भी लिख देता हूँ, ठीक है, सही है। अब ये बन जाता है, ये बिल्कुल सही है, लेकिन उसके बाद ये भी तो पॉसिबिलिटी है ना। तो यहाँ से हमारे पास ये कटायन बनता है, साथ में कार्बन मोनोक्साइड सिस्टम से एस्केप कर जाता है। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? अच्छा, अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ इन दोनों में से ज़्यादा स्टेबल कटायन कौन सा है? <laughs> तो कटायन यही ज़्यादा स्टेबल है। ये मैंने आपको पिछले लेक्चर में बताया था ना, रेजोनेंस है यहाँ पे, रेजोनेंस नहीं है, ऑक्टेट कंप्लीटेड है यहाँ पे नहीं है। ओके, तो जो ए प्रोडक्ट बनता है वो क्या बनता है? सबसे पहले हमारे पास हो जाता है friedel क्राफ्ट alkylation, और जैसे friedel क्राफ्ट alkylation हुआ हमारा रिंग बन गया भयंकर इलेक्ट्रॉन रिच, और जैसे वो इलेक्ट्रॉन रिच बन गया तो उसके ऊपर हमला हो सकता है वापस, इसलिए यहाँ पे एक्चुअल में दो मोल्स लिए होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास ये असाइलोनियम आयन हमला कर देगा। अब यहाँ पे डाउट आएगा ऑब्वियसली कि इसने क्यों हमला किया, इसने क्यों नहीं किया, because acylonium is more stable than this cation. At the end of the day ये इससे ज्यादा स्टेबल है, number one factor. Number two factor, ring already electron rich हो गई है, और जब वो ऑलरेडी इतनी इलेक्ट्रॉन रिच हो गई है तो जो इनकमिंग इलेक्ट्रोफाइल है उसको रिवर्सिबिलिटी के द्वारा स्टेबलाइज नहीं करना पड़ेगा reaction को, वो ऑटोमेटिकली हमला कर देगा बिकॉज ये ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन रिच है। नंबर टू, कटायन भयंकर स्टेबल है, इसलिए acylation is preferred over alkylation, कल ही बताया है। तो ये हमारे पास बनेगा नंबर ए। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? ठीक है, इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, स्टार मार्क होना चाहिए। उसके बाद ये तो आप कर सकते हो एक मोल के हिसाब से, ये आपके पास फाइनल प्रोडक्ट नंबर बी बन के आ जाएगा। ठीक है, लिख लीजिए पॉज करके। अब ऐसे क्वेश्चन आपको कोई भी नहीं पढ़ाएगा, पेड बैचेस तो दूर की बात है, मतलब यूट्यूब तो दूर की बात है, पेड बैचेस में भी ये चीज़ें नहीं होती हैं। ठीक है, अब हमारी डिग्री ही केमिस्ट्री है, वो भी IIT Bombay से केमिस्ट्री है, हमने तो चार साल यही चीज़ें पढ़ी हैं। आगे चलते हैं भाई, करवाएं फिर, तैयार हैं सबके सब? जेई Advanced का पीवाईक्यू, वो भी सबसे टफेस्ट जेई Advanced, कोई फर्जी एडवांस नहीं, जेई Advanced 2020 का ये पीवाईक्यू है, ट्राई करिए इसको। डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन आपसे पूछा गया है। अगर आपने अभी तक डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन नहीं पढ़ा है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। प्रोडक्ट सही बनाते हैं, प्रोडक्ट सही बना आपसे तो डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन तो ऑटोमेटिकली सही ढूंढ लोगे। ओके, होगा क्या, सबसे पहले हमारे पास दिया गया है एक बेंजीन रिंग, कलर चेंज कर लेते हैं। ऊपर हमारे पास दिया गया है एक एस्टर। देखो सिंपल सा नेम्ड reaction का क्वेश्चन है और कुछ भी नहीं। C double bond O O, ये नोट से क्वेश्चन है, ये जो मैंने वीडियो बनाई भी होगी इसकी यूट्यूब पे आपको मिल जाएगी, ठीक है। तो उसमें आपको मैंने बताया था, ये है विद प्रूफ बताया था, ऐसे मजाक मजाक में नहीं। ओके, कंसंट्रेटेड H2SO4 है तो प्रोटोनेशन हो गया, ये हट गया बिकॉज ऑक्सीजन इलेक्ट्रोनेगेटिव है, असाइलोनियम बन गया। जैसे असाइलोनियम बना वो हमारे पास ढूंढेगा न्यूक्लियोफाइल को बिकॉज इलेक्ट्रोफाइल बन गया है, न्यूक्लियोफाइल हमारे पास ऑलरेडी इंटरनली प्रेजेंट है, तो यहाँ पे एक इंटरनल ईएस हो जाएगा। कल याद है ना मैंने एक शॉल reaction भी बताया था, वो भी फ्यूचर एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है एडवांस के पॉइंट ऑफ व्यू से।
तो ये बन जाएगा आपके पास फाइनल प्रोडक्ट एंड नीचे पीएच। अगर आपने प्रोडक्ट सही बनाया है तो वेरी गुड, आपको कॉन्फिडेंस बूस्ट होना चाहिए। अब जिन लोगों ने डीयू पढ़ा है उनके लिए हम आंसर भी बता देते हैं। डीयू कितना बन जाएगा, देखिए चार यहाँ से, चार चार चार, रिंग से एक, एक कार्बोनाइल से, सोलह दो अठारह, हमारे पास डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन हो जाना चाहिए। लिख लीजिए भाई पॉज करके, अगर सही किया है आप लोगों ने खुद से तो very good, you should be proud of yourself. आगे चलते हैं नेक्स्ट उसके ऊपर। अब हेडिंग डाल लीजिए Clemmensen's reduction, हेडिंग डाल लीजिए Clemmensen's reduction. सबसे पहले मैं आपको क्या बताऊंगा, मैं आपको बताऊंगा समरी। क्या बताऊंगा? समरी। मैं आपको एक और चीज बता देता हूं, JEE even JEE advance level पे जो अभी तक क्वेश्चंस आए हैं टिल डेट, मतलब टिल 2022 की मैं बात कर रहा हूं, ठीक है, वो आप सारे क्वेश्चंस इस बेसिक मतलब एनसीईआरटी लेवल जो मैं अभी बताऊंगा इस पेज के ऊपर उसी से सॉल्व कर लोगे। ओपन चैलेंज है, कोई भी क्वेश्चन उठा लो आप, Wolff kishner का मेंस Advanced दोनों मिला के, मैं उन दोनों की बात कर रहा हूं सिर्फ, तो आप सारे के सारे बस समरी से सॉल्व कर सकते हो। लेकिन जो फ्यूचर एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है जो मैं आज कराऊंगा आपको, अगर वहां पे आपको mechanism नहीं आता है तो फिर आप निपट जाओगे और वो क्वेश्चन कभी ना कभी आएगा because वो सिलेबस में है। सबसे पहले मैं आपको समरी बता रहा हूँ, समरी बता रहा हूँ सिर्फ अभी। इसमें लिखिए reagent used is zinc amalgam in the presence of HCl, zinc amalgam in the presence of HCl, ठीक है। होता क्या है, समरी, वंस अगेन समरी है, this is not the mechanism. Mechanism पे मैं आऊंगा इसी लेक्चर में। Mechanism Advanced के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, लेकिन अभी तक उसके ऊपर कोई क्वेश्चन नहीं आया है। अगर मैं अभी के अभी आपको सारे पीवाईक्यूज करवा दूं इन दोनों के, आप अभी ही सही कर लोगे, लेकिन फ्यूचर में अगर क्वेश्चन आए तब आप अटक जाओगे, जो मैं बताऊंगा क्यों। ओके, तो यहाँ पे हमारे पास, मैंने आपको बताया था ना पिछले लेक्चर में कि अगर एल्डिहाइड या कीटोन हो, उसका अगर मैं reduction करवाता हूं amalgamated zinc, amalgamated metal, Na भी हो सकता है, Mg भी हो सकता है, तो यहां से हमारे पास बन के आ जाता है एक एल्केन, ठीक है। सिमिलरली अगर मैं Wolff kishner लेता हूं, Wolff kishner, तो वहां पे भी सेम चीज होती है। अरे हो ही नहीं रहा कॉपी, तो ऐसे लिख लेते हैं। अब ऑब्वियसली पहला डाउट यहीं से उत्पन्न होता है कि जब दोनों में सेम चीज हो रही है तो फिर अपन क्यों करा रहे हैं, वो आपको अभी पता चलेगा जैसे जैसे हम क्वेश्चंस करेंगे, मतलब इवन बेसिक क्वेश्चंस में वो पता चल जाएगा आपको, ठीक है। KOH साथ में सॉल्वेंट यूज होता है इथिलीन ग्लाइकॉल, क्यों यूज होता है सब बताएंगे जब mechanism पे आएंगे। समरी पहले देख लो।
मैं आपको इतना लिख के दे देता हूँ, अगर आप आज के आज अभी के अभी अगले पेजेस ना भी पढ़ो तो आप अभी तक के सारे क्वेश्चन सही कर लोगे Advanced के और मेंस के। लेकिन जब एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस मैं कराऊंगा अभी आपको अल्ट्रा Advanced एंड Advanced के पॉइंट ऑफ व्यू से, तब आप अटक जाओगे। पहले लिख लेना, लिख लेना। बहुत सारे लोग क्या होते हैं ना, मैं आपको समझाता हूँ, वो हिस्ट्री के हिसाब से पढ़ाते हैं, उनको मतलब नहीं आगे क्या आ सकते क्या नहीं, जो आया है उससे मिलते जुलते आपको करवा दिए क्वेश्चंस, आप खुश हो गए, आपको लगा आपने फोड़ दिया। जब अच्छा क्वेश्चन आएगा तब आप फंस जाओगे, ठीक है। अगर आप अंडर हंड्रेड रैंक है वैसा एम कर रहे हो तब आप निपट जाओगे। चलिए फिर इसके पहले क्वेश्चंस कर लेते हैं on the basis of summary, ठीक है, because, because तभी आपको समझ आएगा कि कहाँ पे गड़बड़ होती है। ओके, एफ जी एच, सबसे पहले ऑब्वियसली हम क्लीमेंसेंस पढ़ेंगे, फिर Wolff kishner पे जाएंगे। ओके, क्या हो जाएगा? एन ब्यूटेन, यहां पे क्या बन जाएगा मेरे भाई? साइक्लोपेंटेन, रिकॉर्डिंग हो रही है ना, एंड यहां पे क्या बन जाएगा? साइक्लोहेक्सेन। सही है, पॉज करके लिख लेना। नंबर आई, <laughs> ये आपके पास P Y Q actually advance का, ठीक है, पी वाई क्यू ही है Advanced का, शायद सोलह या सत्रह का। ओके, ट्राई करिए, इसमें क्या हो जाएगा? तीनों का reduction हो गया तो क्या बन गया? वन थ्री फाइव ट्राईमिथाइल बेंजीन, क्या बोलते हैं इसको कॉमनली? मेसिटालीन, हजार बार तो बता दिया है ये आपको। Next, it can only reduce aldehydes एवं कीटोन्स, जैसे मैंने आपको बताया है, तो यहाँ पे आपके पास बस इसका एवं इसका reduction होगा, तो फाइनल प्रोडक्ट ये बन जाएगा। सही है, only aldehyde and ketones are reduced, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है, इसलिए एसिड वैसे का वैसा रह जाएगा। नेक्स्ट नंबर के पे चलते हैं, जिंक अमेलगम एच सी एल, तो यहाँ पे बस कीटोन का reduction हो गया, तो जो फाइनल प्रोडक्ट बन जाएगा वो ये बन जाएगा। Next number L, Clemmensen reduction, zinc amalgam H C L, दो कार्बोनाइल्स हैं, किसके reduction आसान होगा? mechanism नहीं बताया अभी तक, लेकिन फिर भी अगर आप सोचना चाहो इसका ज्यादा आसान होगा ना, because यहाँ पे क्राउडिंग कम है। ऑर्गेनिक में क्या होता है, दो चीजों के बीच में reaction, कोई एक चीज दूसरे के ऊपर हमला करती है, तो हमला करना कहाँ आसान होगा? ऊपर ही आसान होगा ना। तो यहाँ पे मेरे भाई ऊपर वाले का reduction हो गया, नीचे वाला वैसे का वैसा रह गया। ओके, लिख लीजिए पॉज करके। नंबर एम, यहां से आपका पहला डाउट क्लियर होगा कि वाई is there, Y हमारे पास दो प्रकार के रिएजेंट्स हैं, why are there two types of reagent for doing a same similar kind of reaction, right. तो वो चीज़ आपकी यहाँ पे क्लियर हो गई। देखना ध्यान से, सबसे पहले ये तो सही बात है आपकी कि ये तो होना चाहिए ऐसे, लेकिन दिक्कत क्या होगी, HCl है ना, HCl क्या करेगा, इधर भी तो रिएक्ट करेगा ना मेरे भाई। ये बनेगा सिंपल सा Cl minus आएगा, OH2 plus हटाएगा एंड ये बन जाए। आ रहा है समझ क्या हो रहा है? लेकिन अगर मैं सेम reaction Wolff kishner में करवाता तो लॉजिकली समझो ये एक बेस है, तो क्या बेस बेस के साथ रिएक्ट करेगा? बिल्कुल नहीं। समझ आ रहा है? इसलिए सेम reaction करवाने के लिए दो प्रकार के रिएजेंट्स हैं ताकि एसिड्स एंड बेसिस को मैं वो ना कर सकूं, मतलब सेंसिटिव ग्रुप्स को रिएक्ट ना कर सकूं, ठीक है। तो यहां से आपका ये बेसिक पॉइंट तो एटलीस्ट क्लियर हो गया होगा, जब थ्योरी लिखवाएंगे तो और क्लियर होगा। नेक्स्ट नंबर एन पे आइए। ये काइंड ऑफ एक मिक्स क्वेश्चन है जहाँ पे सभी मैंने आपको एक ही क्वेश्चन में दे दिया, बताइए क्या हो रहा है। तो देखते हैं, समझते हैं। reduction, reduction इधर नहीं होगा ना, समझ आ रहा है, इधर हो जाएगा, इधर नहीं होगा, इसका क्या करोगे? लेकिन यहाँ पे reduction नहीं हो रहा है, लेकिन एक सब्स्टिट्यूशन reaction हो रहा है। तो प्रोडक्ट क्या बनेगा वो देखते हैं। हट गया, यहाँ ये रह गया, यहाँ कोई चेंज नहीं हुआ, यहाँ ये हट गया, क्लोरीन वाला क्लोरीन रह गया, यहाँ पे क्या हो जाएगा मेरे भाई, OH2 plus minus water, cation Cl minus हमला, तो हमारे पास Cl लग जाएगा। आ रहा है सबको समझ या नहीं क्या चल रहा है? ठीक है, मजा आना चाहिए सभी को, एक दो क्वेश्चन करवा के नहीं छोड़ देते हम आपको, ठीक है। आइए नेक्स्ट नंबर ओ। देखो सिलेबस करवाने, जल्दी करवाने के भी तरीके हैं। अगर मैं आपको देखो इतना भी करवाता ना, इतना भी, तो भी मैं छोड़ देता यहाँ पे फिर। अब वो आपको देखना है कि क्या आपको डिटेल में पढ़ना है या आपको ये करके खुश हो जाना है, तो वो आपकी मर्जी है, रैंक लानी है या खुश होना है। ओके देखिए बहुत सारे जगहों में क्या होता है ना, लोग उस टाइम पे खुश हो रहे होते हैं लेकिन एग्जाम के बाद दुखी होते हैं। आप अभी थोड़ा सा दुखी हो जाओ, एग्जाम में खुश होके फोड़ के आओगे तब आपको ज़्यादा खुशी मिलेगी। ओके यहाँ पे मेरे भाई ये तो सही बात है आपकी, एंड इसके साथ भी, इसके साथ नहीं होगा, लेकिन और क्या होगा, यहां पे तो इसकी जगह Cl लग जाएगा, ये मैं इधर ही कर देता हूं, एंड यहां पे इसकी जगह मिथाइल लग जाएगा। लेकिन मेरे भाई ये भी तो बेस है ना, बेस बेस, तो base will react with an acid, acid plus base क्या बनता है, सॉल्ट। तो यहां पे आपके पास ये बन जाएगा सॉल्ट, एंड यहां पे भी पिरिडीनियम। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? तो ये चीज़ आपको ढंग से आनी चाहिए।
Next number P, zinc amalgam excess में दिया गया है, क्या प्रोडक्ट बन रहा है? तो देखो अगर मैं सबसे पहला मोल लेता हूं तो ये बनेगा ना, फिर जब दूसरा अगर एक्सेस में दिया गया है ये बनेगा। ये सोचा है तो गलत आंसर है। अब यहां पे mechanism काम आएगा। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? ठीक है, the actual product is this, जो दूर दूर तक गेस भी नहीं कर सकते अगर आपको mechanism नहीं आता है। अब समझ आ रहा है mechanism क्यों इंपॉर्टेंट है। अभी मैं अगले पेज पर आपको mechanism ही बताने वाला हूं। तो इस प्रकार से मैंने आपकी गलत फहमी क्लियर कर दी कि क्या हो रहा है। ठीक है, अब आते हैं mechanism के ऊपर। पहले इसको ऐसे कांटा मार के लिखिए नोट्स में, ठीक है, क्रॉस करके, फ्यूचर एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस के अंडर आएगा ये। Mechanism हेडिंग डाल लीजिए, mechanism of Clemmensen's reduction, mechanism of Clemmensen's reduction. अब मैंने आपको वुड्स reaction के टाइम पे ही एक चीज बोली थी, और वो चीज क्या थी कि पूरे ऑर्गेनिक में जब भी मेटल होता है, पूरे ऑर्गेनिक में जब भी मेटल होता है तो मेटल का काम क्या है मेरे भाई? इलेक्ट्रॉन देना, बिकॉज उसके पास नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन या सूडो नोबल गैस कॉन्फ़िगरेशन आता है। सेम फंडा यहाँ पे भी हो रहा है। जिंक क्या है भाई साहब? जिंक है एक मेटल। जिंक क्या है? एक मेटल। तो मेटल का काम क्या होगा? इलेक्ट्रॉन देना, इलेक्ट्रॉन देना। ठीक है, अब ऑब्वियसली इलेक्ट्रॉन कहाँ हमला करेगा वो हम समझने की कोशिश करते हैं। लिखो मत इसको, समझ लो भाई, समझ लो। अच्छा, ये क्रिटिकल क्वेश्चंस टाइप है ये। तो अगर मैं यहाँ पे एक कीटोन लेता हूँ, मैं कीटोन लेके सॉल्व करूंगा, आप एल्डिहाइड लेके भी कर सकते हो। जहां पे भी इलेक्ट्रॉन होता है वहां पे mechanism कैसे प्रोसीड करेगा? रेडिकल, बिकॉज सिंगल इलेक्ट्रॉन है तो वो बाकी सबको भी रेडिकल बनने के लिए फोर्स करेगा। तो यहाँ पे होमोलिटिक क्लीवेज होगा, रेडिकल रेडिकल। अब मुझे लॉजिकली सोच के बताइए, ये जो इलेक्ट्रॉन है वो किसके ऊपर हमला करेगा, सी रेडिकल या O radical? Obviously O radical के ऊपर। क्यों? Because O minus formed will be more stable than C minus formed, right? तो यहाँ पे भी वही हो रहा है। तो यहाँ पे मेरे भाई आपके पास बन रहा है O minus C radical and R two. लिखते रहो भाई, मतलब समझते रहो, लिखो मत अभी। अब हमारे पास एक और इलेक्ट्रॉन भी है ना भाई साहब, तो यहां से एक और इलेक्ट्रॉन आया, उसने इसके ऊपर हमला किया। ऐसा क्यों हो रहा है अभी पता चलेगा आपको। O minus R two minus, बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आपको बता रहा हूं। एक सेकेंड बस।
अब क्या होगा देखना, अब यहाँ पे हमारे पास एसिडिक मीडियम है ना, HCl भी तो प्रेजेंट है, तो वहां से हमारे पास दो H प्लस आ जाएंगे, और जैसे दो H प्लस आ गए तो क्या बन जाएगा, R one C H O H R two. देखो at the end of the day है ये reduction, क्या आपको समझ आ रहा है कैसे? देखो कितना सिंपल फंडा है। इनिशियल मॉलिक्यूल ये है, अभी जो बन रहा है वो ये है, दोनों में क्या अंतर है, क्या नई चीज दिखाई दे रही है आपको? ये ना एच एच, मतलब नया एच एच ऐड हो रहा है ना, और जब नया एच एच ऐड हो रहा है, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन मेरे भाई, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन क्या होता है? reduction. टेंथ क्लास से पढ़ रहे हो ना, ये इनडायरेक्टली डायरेक्टली हो वही रहा है, ठीक है। ओके आगे चलते हैं। उसके बाद एसिडिक मीडियम है, H प्लस आएगा, OH यहाँ पे रिएक्ट करेगा, प्रोटोनेशन हो गया, माइनस वाटर मैं इसी स्टेप में कर रहा हूं, तो क्या बन जाएगा, कटायन बन जाएगा। लिखनो लिखो मत, समझ लो भाई, समझ लो, लिखने का बहुत टाइम होता है। अब जैसे हमारे पास सी एच प्लस बना, उसके ऊपर क्या होगा, उसके ऊपर इलेक्ट्रॉन आया, हमला किया, रेडिकल बनेगा, फिर एक और इलेक्ट्रॉन आया तो मैं इंटू टू कर देता हूं, तो क्या बन जाएगा, माइनस चार्ज। एक रेडिकल प्लस दूसरा रेडिकल मतलब दो इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन क्या होता है, माइनस चार्ज होता है ना, या लोन पेयर होता है, कार्बन के ऊपर लोन पेयर तो होती नहीं है, तो माइनस चार्ज बन जाएगा। एंड फिर उसके बाद H प्लस आ जाएगा, तो जो फाइनल प्रोडक्ट है वो ये बन, जो फाइनल प्रोडक्ट है वो ये बनेगा। क्या आपको समझ आ रहा है कैसे हो रहा है? एक और इंपॉर्टेंट चीज जो अगर आपको mechanism नहीं आती, हर कार्बोनाइल के reduction के लिए चार इलेक्ट्रॉन चाहिए, एक, दो, तीन एवं चार। तो अगर आपको mechanism नहीं आता तो ये चीज़ तो आप कभी गेस भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो चार इलेक्ट्रॉन्स लग रहे हैं। At the end of the day क्या आपको समझ आ रहा है? अगर इनिशियल रिएक्टेंट में लूं तो ये है, एंड अगर मैं फाइनल प्रोडक्ट लूं, मैंने बीच वाले के लिए दिखा दिया तो मैं इसको वापस नहीं ले रहा हूं, फाइनल प्रोडक्ट लूं तो क्या आपको दिख रहा है कि लिटरली reduction है? कैसे? ऑक्सीजन रिमूव हो गया, उस प्रोसेस को reduction बोलते हैं। हाइड्रोजन ऐड हो गया ना मेरे भाई, और हाइड्रोजन ऐड होने को भी reduction बोलते हैं। Removal of oxygen, addition of hydrogen is known as reduction. लो ये आपके सामने, ठीक है। तो ये आपका mechanism हो गया। अब आप लिख लीजिए इसको पॉज करके, अच्छा, अब जैसे डाउट आ रहा होगा जेड एन प्लस टू का क्या काम है, मैं ये यूज नहीं करता इनऑर्गेनिक वाले, लेकिन अगर आपको हिंट देना चाहूँ तो ये सब समझ आ रहा है ना आपको, ऐसा ओ माइनस है ना तो जेड एन प्लस टू होगा, सिमिलरली यहाँ पे भी वो हो जाएगा जेड एन प्लस टू, उस प्रकार से। मैं वैसे उसको लिखता नहीं हूँ, ठीक है। ओके, अब लिखिए थ्योरी, लिखिए भाई साहब थ्योरी, हेडिंग डाल लीजिए थ्योरी। किसकी थ्योरी? अभी Clemmensen ही चल रहा है, Wolff kishner नहीं चल रहा है, सिर्फ थ्योरी लिखिए। क्या हो गया भाई साहब, ठीक है। नंबर वन पॉइंट ऐड करिए, नंबर वन पॉइंट ऐड करिए। Clemmensen reduction is done in, Clemmensen reduction is done in the acidic medium. Clemmensen reduction is done in the acidic medium, acidic medium, hence, hence acid sensitive groups, hence acid, acid sensitive groups, example क्या था अभी हमने देखे questions, OH can react, hence acid sensitive groups like OH can react, can react, ठीक है। सेकंड पॉइंट लिखिए, जो क्वेश्चन के द्वारा मैंने दिखा दिया था आपको, it is a crowding dependent reaction. समझ आ रहा है ना क्यों? It is a crowding dependent reaction, यहां पे दिखाया था आपको इस वाले क्वेश्चन में नंबर एल में, it is a crowding dependent reaction. Third point लिखिए, स्टार मार्क करके future expected question, in one three diketones, जो मैं अभी आपको अगले पेज पे दिखाऊंगा ये, ठीक है, जो अभी हमने बताया था ना पी वाला क्वेश्चन, उसी की बात कर रहा हूँ, अभी बताऊंगा कैसे हो रहा है वो, एक बार लिख लो बस। In one three diketones intramolecular reaction happens. In one three diketones intramolecular reaction occurs. Fourth point लिखिए, सोचना इसका आंसर एक बार स्क्रीन के ऊपर देखो। मेरे पास ये है साइक्लोहेक्सेनोन एंड साइक्लोपेंटेनोन, दोनों में से किसका रेट ऑफ reaction ज्यादा होना चाहिए विद Clemmensen's? अगर आपने सोचा ये तो गलत आंसर है, करेक्ट आंसर है ये। अब समझते हैं क्यों। देखो सबसे पहले इंटरमीडिएट क्या बना, ये।
आरडीएस है, एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइंड आरडीएस। तो कार्बन के ऊपर रेडिकल है ना, बेसिकली क्या है इंटरमीडिएट जिससे हमें मतलब है, वो कुछ ऐसा दिख रहा है O माइनस सी रेडिकल, यहाँ पे आपके पास कुछ ऐसा दिख रहा है O माइनस सी रेडिकल, ठीक है। तो अगर मैं आपसे पूछना चाहूँ दोनों में से ज़्यादा स्टेबल रेडिकल कौन सा है, ये ज़्यादा स्टेबल है बस, ठीक है, इसलिए आपके पास ऊपर वाले में ऐसा। तो रेट ऑफ reaction हम ऐसे डिटरमाइन करेंगे by the RDS as told to you on the previous page, ठीक है, क्लियर है ना सभी को। अब आइए एक बार मैं आपको नंबर पी वाले का mechanism भी बता देता हूँ। वैसे अब आपको गैस हो रहा होगा कि क्या होने वाला है, ये समझ आ गया ना कैसे ये गलत है, ये सही है, ये गलत है, स्टार मार्क होना चाहिए। अब इसका mechanism देखते हैं ऐसा क्यों हो रहा है, बिल्कुल ध्यान से देखना। तो ये सिर्फ वन थ्री डाइकीटोन्स में ही होता है, जैसे ये वन थ्री डाइकीटोन है, क्यों होता है वो भी आपको दिखने वाला है। तो यहाँ पे हमारे पास प्रोसीड हुआ, जिंक ने अपने दो इलेक्ट्रॉन्स दिए, रेडिकल रेडिकल, एक इलेक्ट्रॉन गया, फिर दूसरा अगले स्टेप में यहाँ पे गया, मैंने अभी भेज दिया, तो यहाँ से बन के आ जाएगा O minus C minus C double bond O। क्या आपको दिखाई दे रहा है C माइनस? तो C माइनस क्या है मेरे भाई? C माइनस एक न्यूक्लियोफाइल है, कार्बोनाइल एक इलेक्ट्रोफाइल है ना, because C plus O minus होता है, तो इस O माइनस ने यहाँ पे हमला कर दिया, तो यहाँ से क्या बन जाता है ऐसा ring, O minus methyl O minus methyl. क्या ये सभी को क्लियर है? अब ऑब्वियसली यहाँ पे लोगों को डाउट आ रहा होगा कि भाई थ्री मेंबर रिंग तो अनस्टेबल होती है। बिल्कुल सही बात है, थ्री मेंबर रिंग अनस्टेबल होती है, इसलिए वो ब्रेक भी करती है। ब्रेक करवा दीजिए, थ्री मेंबर रिंग ब्रेक हो गई, तो यहाँ से बन जाएगा C double bond O C O minus C H three. अब इस कंटेंट को पहली बात ना तो हर कोई पढ़ाता है, दूसरी बात हर कोई डाइजेस्ट भी नहीं कर सकता, ठीक है। वो Clemmensen में बस एल्डिहाइड कीटोन को रिड्यूस करके खुश हो जाते हैं ना। ओके, उसके बाद H प्लस आया, O माइनस, ये सब कन्वर्ट हो गया पहले तो न्यूट्रल में, उसके बाद फर्दर H प्लस आया, माइनस वाटर, कटायन बना, याद है ना पिछले पेज में mechanism अभी किया है। फिर इसके ऊपर दो इलेक्ट्रॉन्स फर्दर आ गए, तो हम लोग यहाँ पे पॉज लेंगे। जब दो इलेक्ट्रॉन आए फिर वो बना, माइनस बना, फिर वापस H plus आया, ये बन गया। क्लियर है ना? अब नॉर्मल सा कीटोन है, उसमें तो आपको पता ही है Wolff Kishner, सॉरी Clemmensen वापस हो जाएगा, फाइनल प्रोडक्ट ये बनेगा। आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है? इसलिए यहाँ पे आपके पास ये फाइनल प्रोडक्ट है ये, ठीक है, लिख लेना पॉज करके। आगे चलते हैं। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, आना चाहिए चीजें समझ। नंबर पी हो गया, नंबर क्यू। अच्छा, नंबर क्यू में ये एक्चुअली ईथर्स में से क्वेश्चन है, तो अभी के लिए आप नंबर क्यू वाला स्किप कर सकते हो अगर अभी समझ नहीं आए, ठीक है, वरना ईथर जब हम पढ़ेंगे, क्लीवेज ऑफ ईथर्स में पढ़ाऊंगा, वहां पे बहुत आसानी से समझ आ जाएगा। तो ये तो आपने गेस कर ही लिया होगा, लेकिन यहाँ पे ये क्या है, ये एसिड सेंसिटिव ग्रुप है ना, है तो उसी का भाई अल्कोहल का, तो ये बन गया। अब यहाँ पे Cl minus जाता है, एक ही कार्बन के ऊपर दो OH, इस प्रकार से। अगर नहीं समझ आया ये कैसे हुआ, प्लीज होल्ड करिए, कहाँ तक, ईथर्स तक। इसको क्लीवेज ऑफ ईथर्स बोलते हैं, क्लास में भी पढ़ाया जाता है। ये बनेगा। अब मैंने आपको लिटरली पिछले लेक्चर में ही एक बार बताया है, वरना जीओसी के टाइम से बता ही रहा हूं कि अगर एक कार्बन के ऊपर दो OH हो जाएं तो वो अनस्टेबल होता है। तो यहाँ पे आपके पास ये डिहाइड्रेशन करता है, माइनस वाटर कार्बोनाइल, एंड अगर फर्दर Clemmensen हो जाए तो हम लोग पहुंच जाते हैं साइक्लोहेक्सेन। ठीक है, अगर वो स्टेप समझ नहीं आया Clemmensen वाला, प्लीज पहला स्टेप क्लीवेज ऑफ ईथर्स तो होल्ड करिए, पॉज करके लिख लेना। नंबर आर, नंबर आर, इधर क्या होगा, सबसे इधर देख लेते हैं, हो जाएगा ना, ये बनेगा, सही बात है। इधर क्या होगा, इधर कुछ भी नहीं होगा ना, ये एल्डिहाइड कीटोन है क्या, ये एनहाइड्राइड है, इसके साथ तो नो reaction, जैसे एसिड के साथ हो रहा था। ये ऑलरेडी सॉल्ट है, सॉल्ट क्यों रिएक्ट करेगा भाई एसिड के साथ, ठीक है, तो यहाँ पे भी नो reaction हो जाएगा। तो ये फाइनल प्रोडक्ट बनेगा आपके पास नंबर are में। पॉज करके लिख लीजिए। नंबर एस, ध्यान से देखना क्वेश्चन को, गलती से भी वो मत मार्क करना जो आप जल्दबाजी में करने का सोच रहे हो, ठीक है, ध्यान से देखिए। तो ये क्या है, ये हमारे पास एक वन थ्री डाई कीटोन है ना, मतलब फर्स्ट एंड थर्ड पोजीशन के ऊपर कीटोन है। इसका मतलब यहां पे भी हमारे पास एक इंट्रामोलिकुलर reaction हो जाएगा, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हो नॉर्मल Clemmensen वो नहीं होगा। तो यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन्स आए, उसने हमला किया, इधर गया, इधर गया, तो ये बन गया। अब आपको दिखाई दे रहा है C माइनस है, साथ में कार्बोनाइल है, delta plus reacts with proper minus. तो यहां से हमारे पास एक थ्री मेंबर्ड रिंग बन गई। बिल्कुल सही बात है, three membered ring is unstable in nature, और वो अनस्टेबल है भी, तो क्या होगा, उसको ब्रेक करना पड़ेगा। ब्रेक किया थ्री मेंबर्ड रिंग को। अब कोई <laughs> एक डाउट आए थे मुझे याद है पुराने बैच में कि भाई ऐसे क्यों नहीं ब्रेक कर रहे हो, <laughs> अगर ऐसे ब्रेक करोगे तो इधर ही पहुंच जाएगा ना, ठीक है, इस कॉमन सेंस को लगाना दिमाग। ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे इधर पहुंच गए, O minus H two minus double bond O। क्या आपको समझ आ रहा है यहाँ तक क्या हुआ? अब ये जो सेम चीज यहाँ पे भी हो रही थी ना इधर, फिर उसके बाद दन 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 दन, मैं यहाँ तक डायरेक्टली लेके जाना चाह रहा हूँ अब, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम करेंगे फर्दर स्टेप्स तो कहाँ पे पहुंचेंगे, देखो रिंग कॉन्ट्रैक्शन हो गया। क्या आपने कभी एक्सपेक्ट भी किया था कि Clemmensen के टाइम पे रिंग कॉन्ट्रैक्शन भी हो सकता है? हम एक सिक्स मेंबर से फाइव मेंबर पे चले गए। अब सिंस एक्सेस में है तो जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो one one two sorry one one three trimethyl cyclopentane बन के जाएगा। है ना मज़ेदार, बिल्कुल सिंपल हार्मलेस लुकिंग क्वेश्चन, लेकिन जब Advanced में आएगा तो पूरी देश की जनता इसे गलत करके आएगी। लिख लीजिए भाई पॉज करके, लिख लीजिए भाई पॉज करके, आगे चलते हैं। ये ट्राई करिए, ये आपके पास JEE Main 2021 का क्वेश्चन है, 21 या 22 मुझे याद नहीं है, लेकिन रिसेंट 21 या 22 में से ही है, मोस्ट प्रॉब्ली 21 का है। तो JEE Main 2021 का क्वेश्चन है, ट्राई करिए। क्या बोला गया है, zinc amalgam HCl, zinc HCl Cr2O3, ये कौन सा है Clemmensen's, ये कौन सा है एरोमेटाइजेशन, याद है ना? तो क्या होगा, तो Clemmensen's करवा के, वही बोल रहा हूँ, मेंस Advanced में इतना भी करते हो तो भी काम चल जाता है, वो तो मैं आपको फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ा रहा हूँ, वरना हर कोई क्या होगा क्वेश्चन आने के बाद पढ़ाएगा, हम पहले पढ़ा रहे हैं आपको। ये बनेगा फर्स्ट स्टेप के बाद एरोमेटाइजेशन करिए तो क्या हो जाएगा, इधर से इधर से रिमूवल, याद है ना क्या होता है एरोमेटाइजेशन में। फिर फाइनली हमारे पास हम इधर पहुंच जाएंगे।
Option number C. I hope सभी का सही हुआ हो ये, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए किसी को, ठीक है। तो Clemmensen हमारा क्लियर्ड है। अब चलते हैं Wolff kishner, उसमें हम आपको जेई सॉरी I N C H O का भी पी वाई क्यू करवाएंगे अभी। तो सबसे पहले हेडिंग डाल लीजिए, mechanism of Wolff Kishner reduction. Summary तो मैं लिखवा चुका हूं आपको। Mechanism of Wolff Kishner reduction, mechanism of Wolff Kishner reduction. तो समरी क्या थी इसकी कि हमारे पास एक एल्डिहाइड या कीटोन दिया होगा, इसको हम रिएक्ट करवा रहे होंगे हाइड्रोजीन के साथ, तो हमारे पास कुछ ए बन के आ रहा है, उसको हम रिएक्ट करवा रहे हैं एक बेस के साथ in the presence of a solvent ethylene glycol, B बन के आ। ये समरी है, मतलब ये इसके बाद आपको पता है क्या बनता है। लेकिन अब mechanism पे आते हैं। प्लीज मेक श्योर अभी आप लिखोगे नहीं, इसको समझना है ध्यान से। जीओसी इन्वॉल्व है, कुछ भी नहीं है। नाइट्रोजन क्या है? बेस। बेस का काम क्या होगा? हमला करना। हमला किया कार्बोनाइल में, कार्बन के ऊपर डेल्टा प्लस है ना, तो बस उसने हमला कर दिया। तो यहां से मेरे भाई आपके पास बनेगा R one C N H two plus N H two O minus R two. मैं कीटोन लेके सॉल्व कर रहा हूं, एल्डिहाइड में भी सेम ही चीज हो जाएगी। उसके बाद क्या हो जाएगा? उसके बाद सिंपल सा एसिड बेस reaction हो जाएगा ना। O minus है, N plus है, तो एक H उड़ के नीचे चला गया। R one C N H N H two R two and O H, ये बन जाएगा। अब याद करिए, आज भी रिपीट हुआ, कल भी हुआ था, अब एक और बार यहाँ पे होने वाला है। मैंने क्या बताया था कल के लेक्चर के एंड एंड में बताया था, एक कार्बन पे दो OH, एक कार्बन पे दो नाइट्रोजन, एक कार्बन के ऊपर एक OH, एक नाइट्रोजन अनस्टेबल होता है। क्यों? Two P two P lone pair repulsion. तो यहां पे क्या हो रहा है, यहां पे नाइट्रोजन भी है, ऑक्सीजन भी है, भयंकर अनस्टेबल। तो क्या हो जाएगा? माइनस वाटर हो जाएगा, डिहाइड्रेशन हो जाएगा। ठीक है, जैसे अभी हम देख रहे थे ना, दो एक कार्बन के ऊपर दो OH वाला। अब ऑब्वियसली डाउट आ रहा होगा एक कार्बन के ऊपर दो नाइट्रोजन हुए तो वो भी टाइम के साथ आएगा, लेकिन आपको समझ आ रहा है कि वहां पे एन एच थ्री रिमूव होगा। ठीक है, ओके, तो हमारे पास ये बन के आ जाएगा। क्या ये सभी को क्लियर है? तो ये वाला मेरे भाई हमारे पास प्रोडक्ट नंबर ए बन जाएगा। ठीक है, अब चलते हैं आगे। पहली बात आपको समझ आ रहा है ना, यहाँ पे ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म भी पॉसिबल है, सिन एंटी वाला, सिन एंटी वाला। ठीक है, अब KOH आया, KOH का काम क्या है? लिटरली, लिटरली बेस है। बेस का काम क्या होता है? एसिडिक हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करना। एसिडिक हाइड्रोजन यही है, R one C R two, ये बन जाएगा हमारे पास एक सॉल्ट। अब ये जो C minus, sorry N minus है वो करेगा रेजोनेंस। आप बोलोगे क्यों, अभी दिखेगा आपको ऐसा क्यों। हर reaction क्या चाहता है, आगे बढ़ना। आप भी तो जिंदगी में आगे बढ़ना चाहते हो ना, reaction के साथ भी वही होता है। तो कुछ ना कुछ ट्राई करता रहता है कि वो हमेशा एक इरिवर्सिबिलिटी की तरफ जाए, हमेशा फॉरवर्ड डायरेक्शन की तरफ जाए ताकि और फिजिबल हो जाए। तो यहाँ पे आपको अब वो दिखने लग पड़ेगा ऐसा क्यों हो रहा है। अच्छा, अब यहाँ पे जो हमने माइनस वाटर किया वो यहाँ पे वाटर वापस आया ताकि बाहर से नहीं डाला है, ऑलरेडी प्रेजेंट है, प्लीज मेक श्योर, ताकि हमारे पास ये हाइड्रोजन आ जाए। बस इतना बोलना चाह रहा हूं मैं। अच्छा, अब देखो बेसिक मीडियम है, बेस क्या करेगा, मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन को हटाएगा, वो ये है ना, ये नहीं है। N माइनस सी माइनस, कौन ज्यादा स्टेबल होता है, N माइनस, हटाइए तो क्या बनेगा, तो यहां से बन जाएगा R one C H R two N double bond N minus. अब दिख रहा है कि ये reaction ऐसा क्यों हुआ, बिकॉज मेरे भाई यहां से नाइट्रोजन गैस रिमूव हो गई। क्या रिमूव हो गई, नाइट्रोजन गैस। और जैसे नाइट्रोजन गैस रिमूव हो गई तो क्या हमारे पास reaction में इरिवर्सिबिलिटी नहीं आ गई? बिल्कुल आ गई ना, लीविंग ग्रुप निकल गया, अब वो वापस लग ही नहीं सकता, कुछ भी कर लो। फिर बस उसका सिंपल सीधा साधा सा हमारा जो पानी है वो वापस आएगा। आप बोलोगे कैसे वापस आया, वो तो हम ऑलरेडी यूज कर चुके हैं। अरे मेरे भाई यहाँ पे भी तो नया पानी बना ना अभी, यहाँ पे भी तो बना है, ठीक है, इतना ऐसे ऐसे डाउट्स मत पूछना मेरे से। तो ये आपके पास फाइनल प्रोडक्ट बन के आ जाएगा। देखो कितना सिंपल है, कितना सिंपल है। Mechanism is very important, mechanism is very important. Pause करके mechanism को आप लोग जल्दी से लिख लीजिए, ठीक है। अब इसकी मैं आपको थ्योरी भी लिखवा देता हूं, तो लिखिए heading theory. Theory number one point, Wolff Kishner reduction. Wolff Kishner reduction is done in is done in the basic medium.
is done in the basic medium, hence, hence the base sensitive groups, hence the base sensitive groups can interact with it. Hence the base sensitive groups can interact with it. अच्छा, base sensitive groups क्या हो गए? जैसे याद है ना halogen, वहां पे OH माइनस ने हमला किया तो SN2 हो जाएगा। या हमारे पास हॉफमैन एलिमिनेशन reaction याद है ना, हॉफमैन एग्जॉस्टिव मिथाइलेशन सॉरी, तो वहां पे जो N था वो रिमूव हो जा रहा था ना AgOH के द्वारा। जैसे अगले क्वेश्चन में मैं आपको वो दिखाने वाला हूँ, ठीक है। ओके, सेकेंड पॉइंट लिखिए। Second point, it is crowding dependent, it is almost सारे सेम ही पॉइंट्स हैं, ऑल reaction ही पूरा सेम है, ठीक है, reaction ही पूरा का पूरा सेम है। Third point, rate of the reaction क्या हो जाएगा, सेम फंडा, ठीक है, तो रेट ऑफ द reaction हमारे पास ये बन के आ जाएगा। लिख लीजिए भाई आप पॉज करके, इतनी सी ही थ्योरी है। क्वेश्चंस के ऊपर आते हैं, क्वेश्चन नंबर टी पे हम रुके थे, यू पे आते हैं अब। आइए करिए try. Plus N H two N H two दिया गया है तो ए बन रहा है, तो इधर क्या हो जाएगा, इधर हमला होगा, इधर से इधर गया। अच्छा इसमें एक शॉर्टकट भी बताते हैं, जैसे मैं यहाँ पे क्या हो जाएगा H2O ऐसे आप डायरेक्टली हटा सकते हो ना, समझ आ रहा है, तो ऐसे भी कर सकते हो। तो जो ए बन जाएगा, लेकिन वो तब फंस जाते हैं जब आपके पास degree of amide, degree of amine change हो जाए, तब क्या करोगे, उसके लिए mechanism आना चाहिए। तो ए तो सभी का ये बनना चाहिए ये। अब उसके बाद क्या है, उसके बाद हमारे पास है KOH, ethylene glycol is a solvent, तो बी बन रहा है। KOH क्या करेगा, इधर हमारे पास इतना बड़ा reaction होके ये पूरा रिमूव हो जाएगा, तो ऊपर की तरफ तो हमारे पास इतना नॉर्मल सा एल्केन बन जाएगा, जो आप डायरेक्टली भी बना सकते थे, लेकिन ए और बी में डिफ्रेंसिएशन आना चाहिए। लेकिन यहां पे अगर आप समझो तो हॉफमैन एग्जॉस्टिव मिथाइलेशन पॉसिबल है ना, याद है ना E2 elimination में पढ़ाया आपको ये, इवन PYQs of Olympiads भी करवाए थे आपको उस टाइम पे। इसको लेके निकल गया leaving group, bad leaving group, hence Hofmann.
तो यहाँ पे जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा वो ये बच जाएगा। लिख लीजिए भाई पॉज करके, सबको समझ आ रहा है क्या हुआ, मज़ेदार है। आगे चलते हैं नंबर वी के ऊपर। देखो भाई मज़ेदार क्वेश्चन, इसमें मैं चुन्नू मुन्नू क्वेश्चंस नहीं करवा रहा हूँ आपको, ठीक है, वो आप कर लेना वापस, जो Clemmensen के टाइम पे स्टार्टिंग में करवाए थे ना वो कर लेना, वापस नहीं करवा रहा हूँ मैं because कोई फंडा नहीं बनता उसको करवाने का। अब देखो यहाँ पे खेल मस्त होगा। पहले कौन सी नाइट्रोजन अटैक करनी चाहिए, आधे लोग तो वहीं पे निपट जाएंगे। करेक्ट आंसर क्या है, ये करेगा ना, क्यों, जीओसी बेसिसिटी, बाकी दोनों लोन पेयर्स रेजोनेंस में इन्वॉल्व है तो वो इंटरनली इन्वॉल्व है तो वो बाहर नहीं दे पाएंगी, लेकिन ये जो लोन पेयर है वो बाहर आराम से दे सकती है। तो मेरे भाई यहाँ से मैं डायरेक्टली माइनस वाटर वाला ही कर रहा हूँ, double bond N N H double bond O N H, ये बच जाएगा। ये बड़ा बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार क्वेश्चन है, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार, इसको बिल्कुल ढंग से करना है। तो ये हमारे पास ए बनेगा, चलो ए तक तो हमारा सॉल्व हो गया, आगे चलते हैं। अब KOH है, KOH क्या करेगा, बेस है, बेस का काम क्या होगा, एसिडिक हाइड्रोजन हटाना। क्या ये हाइड्रोजन ज़्यादा एसिडिक है या ये ये ज़्यादा एसिडिक है ना, समझ आ रहा है ना क्यों, GOC O minus बनेगा ना यहाँ पे, यहाँ पे तो N minus बनेगा। अब क्या होगा, ये माइनस इधर से इधर गया, इसको लेके निकल गया। आप बोलोगे ऐसा क्यों हो रहा है, एक बार मुझे बनाने दीजिए, तब आपको ऑटोमेटिकली समझ आने लग पड़ेगा ऐसा क्यों। देखो लीविंग ग्रुप बन गया हमारे पास, NH double bond C double bond O, cyanate की तरह जो लीविंग ग्रुप्स होते हैं। जब हम आपको कार्बीन्स अमीन्स पढ़ाएंगे ना फिनॉल चैप्टर के अंदर, मोस्टली अमीन्स चैप्टर के अंदर, तब ये reaction बहुत कॉमन होता है कि जो आइसोसाइनेट टाइप्स जो लीविंग ग्रुप होते हैं वो बहुत कॉमन हो जाते हैं। अभी आपको अनकॉमन दिख रहा है, तब बहुत कॉमन होंगे। अब आपको यहाँ से गेस हो ही रहा होगा कि क्या होने वाला है, इधर से इधर, इधर से इधर। ये मेरा वन ऑफ द मोस्ट, इसका ना स्टार मार्क करना, ये मेरा personally one of the most favourite questions है, because अगर आप इसको फ्लो फ्लो में नहीं कर रहे हो ना, मतलब Wolff Kishner और Clemmensen के टाइम पे नहीं कर रहे हो, तो बहुत कम बच्चे इसको सही कर पाएंगे, बहुत ही कम। अच्छा, यहाँ पे पानी रिमूव हुआ था स्टार्टिंग में, वही पानी वापस आ गया, तो हमारे पास ये बन गया। अब आपको समझ आ रहा है क्या होने वाला है, नाइट्रोजन दिखने लग पड़ा होगा अब आपको, वही दिखना चाहिए। बेस आएगा, एसिडिक हाइड्रोजन को बोलेगा कि मेरे पास आ जा, एसिडिक हाइड्रोजन गई, माइनस बना, जो पानी निकाला हमने यहाँ पे, अब यहाँ पे पानी निकला है, आया वापस। तो देखो भाई साहब फाइनल प्रोडक्ट क्या बनेगा।
नाम बड़े दर्शन छोटे, इतना बड़ी सी चीज को हम यहाँ तक ले गए। एंड फीजिबल भी है because nitrogen gas is a leaving group. पहले ये लीविंग ग्रुप है, उसके बाद ये लीविंग ग्रुप है। समझ आ रहा है नहीं आ रहा है? तो ये फाइनल प्रोडक्ट नंबर बी बन के आ जाएगा। लिख लीजिए भाई साहब पॉज करके, लिख लीजिए पॉज करके। अब मैं आपको एक I N C H O का भी पी वाई क्यू करवा देता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि बिल्कुल कुछ लेवल के क्वेश्चंस नहीं आते हैं इसके अंदर। ये आपके पास I N C H O का पी वाई क्यू है। अभी पॉज करो ट्राई करो, अभी पॉज करो और ट्राई करो और मुझे बताओ कि सही आंसर आ रहा है या नहीं, ठीक है। ओके देखिए फिर, तो यहाँ पे आपके पास है P H C double bond और सी एल। सबसे पहले हमारे पास कौन हमला करेगा इस कार्बोनाइल के ऊपर, वो हमें समझना पड़ेगा। तो हमारे पास तीन लोन पेयर है, एक, दो, बेस्ट बेस कौन सा तीनों में से आपको समझ आना चाहिए ना ये, because वही लोन पेयर रेजोनेंस में नहीं है। एस एन ए ई हो जाएगा, सी एल निकल जाएगा, तो जो ए बनेगा वो हमारे पास कुछ ये बन जाएगा ओ एच। अच्छा हाँ, इसमें मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज़ बता सकता हूँ, बताते हैं, चलिए बना लेते हैं। N H C double bond O. क्या यहाँ तक क्लियर है? सिंपल सा एक S N A E mechanism आपके पास हो रहा है। उसके बाद क्या है? उसके बाद है S O C L two. S O C L two से क्या हो जाएगा? ठीक है, ये तो आपके सपने में भी सही होना चाहिए, डिटेल में पढ़ाया गया है। डार्जन ये बन जाएगा ना एसिड से। K two C O three, अब K two C O three क्या है, इधर लोग अटक जाते हैं इस क्वेश्चन में। K two C O three I N C H O का फेवरेट बेस है, जैसे हम लोग के ओ एच यूज करते हैं, N A O H, I N C H O बोलता है नहीं नहीं मैं तो K two C O three use करूंगा। आपको दिख भी रहा है कि ये बेस है, क्यों? देखो ना, C O three minus two है ना मेरे भाई, तो C O three minus two क्या होगा? एक बेस होगा। बेस का काम क्या होगा? मोस्ट एसिडिक हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट करना, तो बस वो रिएक्ट कर लेगी। कौन सी एसिडिक हाइड्रोजन, कौन सी हाइड्रोजन ज्यादा एसिडिक है, एन माइनस या ओ माइनस, कौन ज्यादा स्टेबल है? ऑब्वियसली ओ माइनस। तो यहाँ पे हमारे पास ओ माइनस बन जाएगा इस फर्स्ट स्टेप के बाद, ओ माइनस के प्लस। अच्छा हाँ, तो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूं यहाँ पे, अगर आपको डी यू पता है क्या होता है, डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन, इस मॉलिक्यूल का डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन कितना होना चाहिए? देखो वन, इधर से four, five, six, plus four, ten, टेन होना चाहिए, गलत आंसर है। इसका जो डी यू हो जाएगा वो हो जाएगा टेन पॉइंट, तो मैं वेरीफाई करता हूँ सही बोल रहा हूँ, चार एक पाँच छः छः चार दस, हाँ ठीक है, समझ आ रहा है क्यों टेन पॉइंट फाइव? Because minus का भी हाफ डी यू होता है। रेजोनेंस, रेजोनेंस के टाइम पे वो पाई बॉन्ड बनता है ना, जब मैं आपको आई यू पी ए सी के टाइम पे डी यू पढ़ाऊंगा तब और डिटेल में बताऊंगा, लेकिन ये चीज़ आपको पता रहनी चाहिए कि इसकी डी यू टेन पॉइंट फाइव है। टेन पॉइंट फाइव है ना, चार एक पाँच छः चार दस है ना, और हाफ ऊपर का होना चाहिए। ओके, अब क्या होगा, अब यहाँ पे हो जाएगा हमारे पास एस एन ए आर, तो बस ये जो ओ माइनस है इस वाले के ऊपर हमला करेगा, इसको लेके निकल जाएगा। तो अगर आपने प्रोडक्ट सही बनाया, ठीक है, मुझे ऑनेस्टली बताना कमेंट सेक्शन के अंदर क्या आपका ये आंसर सही हुआ या नहीं। डी यू वी यू से मतलब नहीं है, क्या जो नंबर सी प्रोडक्ट मैं बना रहा हूँ अगर आपने ऑनेस्टली सही बनाया है तो वेरी गुड, ठीक है, वेरी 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 गुड। लिख लीजिए भाई पॉज करके जल्दी से, लिख लीजिए भाई पॉज करके जल्दी से। क्लियर है ना सभी को? आगे चलते हैं फिर, आगे चलते हैं। तो इसी के साथ हमारा ये वाला पार्ट भी कंप्लीट हो गया, that is Wolff Kishner reduction. अब चलते हैं हम लोग Ionic Carbides के ऊपर। Ionic Carbides ऑल्दो इनऑर्गेनिक का पार्ट है, छोटा सा पार्ट है बिल्कुल, लेकिन हम इसको ऑर्गेनिक के अंदर भी पढ़ाते हैं because यहाँ पे आपके पास हाइड्रोकार्बन बनता है, लिटरली दिख रहा है क्यों पढ़ाया जा रहा है। तो हेडिंग डाल लीजिए हाइड्रोकार्बन फ्रॉम Ionic Carbides. अब Ionic Carbides कितने प्रकार के होते हैं, ये चीज़ आपने कहाँ पढ़ी होगी? ग्रुप थर्टीन में, लेकिन मैं भी अभी आपको थोड़ा बहुत डिटेल में पढ़ाने वाला हूँ। तीन प्रकार के होते हैं। नंबर वन is मिथेनाइड्स, नाम से समझ आ रहा है आपको क्यों, थोड़ा मिथेन मिथेन दिख रहा है। सेकेंड is अलाइलाइड्स, थर्ड is एसिटालाइड्स। तो Ionic Carbides हमारे पास तीन प्रकार के होते हैं, मिथेनाइड्स, अलाइलाइड्स एंड एसिटालाइड्स, ठीक है। तो सबसे पहले हेडिंग डाल लीजिए, हेडिंग डाल लीजिए मिथेनाइड्स, हेडिंग डाल लीजिए मिथेनाइड्स, मिथेनाइड्स एंड लिखो इसके अंदर, लिखो इसके अंदर। पहले मैं एग्जांपल बता देता हूँ आपको ताकि आपको चीज़ें क्लियर हो जाए। दो प्रकार के मिथेनाइड्स हमारे पास हैं, एक है A L four C three, एक है बी ई टू सी।
एग्जाम्पल लिख लीजिए, A L four C three B E two C. अब देखो होता क्या है, अब लिखो मत, अभी समझो पहले इस, इस वाले में क्या होने वाला है। अगर मैं A L four C three की बात करता हूं तो ये क्या है, ये हमारे पास है ना A L plus three and C minus four, जो क्रॉस करके पढ़ाते हैं ना टेंथ क्लास में कैसे बैलेंस और वो सब देखते हैं। सिमिलरली जो बी ई टू सी है हमारे पास वो है, अच्छा बेरिलियम के ऊपर कितना चार्ज होता है, टू होता है, एंड दो बेरिलियम है तो कार्बन के ऊपर कितना हो जाएगा, C minus four, C minus four. बस इसलिए हम इनको मेथेनाइड्स बोलते हैं। क्यों? Because जैसे मैं ये सी माइनस फोर लूंगा, सी माइनस फोर लूंगा पानी के साथ तो क्या बनेगा, मीथेन बनेगा ना। चार मोल वाटर लेना पड़ेगा because चार एच प्लस के साथ ये रिएक्ट करेगा तो सी एच फोर बन जाएगा, एंड साथ में चार एच प्लस उड़ गया, चार ओ एच माइनस बच जाएगा। बस यही है, इसलिए हम इन सभी को मिथेनाइड्स बोलते हैं, मिथेनाइड्स बोलते हैं। क्यों? Because hydrolysis पे ये लोग हमें मीथेन गैस दे रहे हैं, मीथेन गैस दे रहे हैं। तो मिथेनाइड्स क्या है, सी माइनस फोर। अगर मैं प्रॉपर reaction लिखना चाहूँ, मैं एक का लिख देता हूँ A L four C three का, बी ई टू सी वाला आप एज अ Homework ट्राई करना। तो अगर मैं इसको रिएक्ट करवाता हूँ वाटर के साथ, करवाइए तो क्या हो जाएगा, तीन कार्बन है तो तीन हमें चाहिए होगा, तो यहां से हमारे पास बन जाएगा मीथेन तीन मोल, एंड साथ में बन के आ जाएगा A L O H thrice. ये ठीक है, क्लियर है ना सभी को क्या हो रहा है? बी ई टू सी वाला आप एज अ Homework इसमें ट्राई कर सकते हो। ठीक है, पॉज करके लिख लेना। आगे चलते हैं, नंबर बी लिखिए, नंबर बी अलाइलाइड्स, हेडिंग डालिए अलाइलाइड्स, अलाइलाइड्स। ठीक है, अलाइलाइड्स क्या होते हैं? Allylides are C three minus four, C three minus, अच्छा एग्जाम्पल लेते हैं, ये मुझे पहले नहीं लिखना चाहिए था, पहले मुझे एग्जाम्पल बताना चाहिए। M G two C three, M G two C three, तो अगर मैं इसको तोड़ के देखूं तो मुझे क्या दिखाई देगा? M G plus two and C three, C three के ऊपर कितना हो जाएगा? दो दो चार, तो माइनस चार होना चाहिए ना, बस वही लिखा मैंने, बस वही लिखा मैंने। अब सी थ्री माइनस फोर कैसा दिख सकता है वो समझना, लिखना मत, इसको समझो। तो सी थ्री माइनस फोर ऐसा दिख सकता है ना, देखना ध्यान से, लिखना मत, ऐसा कुछ या तो हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं, अगर मैं एक माइनस का रेजोनेंस करवा दूं, आ रहा है समझ या नहीं आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ, देखो ध्यान से। रेजोनेंस पॉसिबल नहीं है because ये वो है नॉन प्लेनर, लेकिन समझाने के लिए ऐसा। बस इसको मैं रिएक्ट करवा दूंगा वाटर के साथ, तो क्या बनेगा, C H two double bond C, and similarly यहां पे क्या बन जाएगा। अब मेरा क्वेश्चन ये है कि दोनों में से ज़्यादा स्टेबल कौन सा होना चाहिए? ऑब्वियसली ये ज़्यादा स्टेबल होना चाहिए, ये जीओसी में बताया आपको, because ये हमारे पास क्यूमुलेटेड है ना, तो यहाँ पे दोनों पाई बॉन्ड्स के बीच में रिपल्शन बढ़ रहे हैं, बगल बगल में क्यूमुलेटेड है, लेकिन दूसरे वाले में नॉर्मल से पाई बॉन्ड प्रेजेंट है, तो वहां पे कोई भी रिपल्शन नहीं हो रहा है। आ रहा है समझ नहीं आ रहा है? तो अगर मैं स्टेबिलिटी वाइज बात करूं तो मैं सेकंड वाले को प्रेफर करूंगा फर्स्ट वाले के ऊपर। लिख लीजिए भाई पॉज करके। आगे चलते हैं, number C, number C last, that is acetalides. Acetalides लिखिए, लिखिए पहले एग्जाम्पल, ऑब्वियसली तब चीज़ें ज़्यादा अच्छे से समझ आती हैं। Example is L I two C two C A C two. अब यहाँ पे आपको क्या दिखाई दे रहा है, जैसे मैं सी सी ए सी टू से एल आई सी टू, चलो दोनों समझा देता हूँ। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, एल आई प्लस है ना, प्लस वन होता है, तो सी टू के ऊपर कितना होगा मेरे भाई, माइनस टू। क्या सेम चीज़ यहाँ पे नहीं हो जाएगी? C A plus two and C two minus two, बस ये हो रहा है हमारे पास। अच्छा, अब सी टू माइनस टू दिखेगा कैसे? देखो सी टू है एंड दोनों के ऊपर माइनस माइनस वन है, बस ये है। अब इसका अगर मैं हाइड्रोलिसिस करवा दूं एसिटालाइड से, तो आपको दिख ही रहा है कि एसिटालीन बनने वाला है, बस इसलिए हम इसको एसिटालाइड्स बोल देते हैं, इसलिए हम इसको एसिटालाइड्स बोल देते हैं। ठीक है, समझ आ रहा है? जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं सी ए सी टू ले लूं समझाने के लिए, अगर मैं हाइड्रोलिसिस करवाऊं तो क्या बनेगा हमारे पास, बन जाएगा C H triple bond C H and साथ में C H O H whole twice, ये बन के आ जाएगा। बैलेंस कर लेते हैं, चार है तो दो होना चाहिए, ये बन के आ जाएगा। लिख लीजिए भाई पॉज करके, लिख लीजिए मेरे भाई पॉज करके इसको। आगे ना समझ, देखो कितना सिंपल है ये आपके पास ऑफिशियली वैसे तो इनऑर्गेनिक का ही पार्ट होता है ग्रुप थर्टीन के अंदर। ठीक है, अब चलते हैं नंबर एक्स क्वेश्चन के ऊपर। आइए नंबर एक्स क्वेश्चन, ये आपके पास है JEE advanced 2014 का क्वेश्चन। ढंग से करना, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बस दिखने में डरावना सा, इसमें लोग गलती कर देते हैं। ट्राई करिए, ट्राई करिए। The observed pattern of of the electrophilic substitution can be explained by, लिखा क्या है वो समझते हैं। मोनो हैलोजनेटेड जब X2Y2 है, डाई हैलोजनेटेड जब X2Br2 है, ट्राई हैलोजनेटेड जब X2Cl2 है। आपको समझ आ रही है कि सबसे बड़ा रीजन तो क्राउडिंग होने वाला है। अच्छा पहले समझ लेते हैं। The steric effect of halogen, the steric effect of the tertiary butyl group, the electronic effect of the phenolic group, the electronic effect of the tertiary butyl group. Try करिए भाई, पॉज करिए अभी जल्दी से और बताइए ट्राई करके अभी। ओके भाई, सॉल्व करते हैं इसको। मल्टीपल करेक्ट है ये, जैसे कि आपको दिखाई दे ही रहा है। देखना किस किस का सही होता है, ठीक है, देखना। Okay, steric effect of halogen, क्या ये सही बात है? बिल्कुल सही बात है, ठीक है, बिकॉज यहाँ पे क्राउडिंग कम रहेगी तो तीन घुसाना ज़्यादा आसान है। कहाँ कहाँ पे? इधर जाएगा बिकॉज OH यहाँ पे, यहाँ पे एंड यहाँ पे डेविएट करेगा, ठीक है। ब्रोमीन वाले में क्या होगा, दो जगह जाएगा, इधर जाएगा एवं इधर जाएगा। एंड जब मैं आयोडीन वाला लूंगा तब आपके पास एक ही जगह जाएगा जहां पे कम क्राउडिंग होगी, ठीक है। Okay, the steric effect of the tertiary butyl group, बिल्कुल सही बात है, तभी ये पोजीशन हमारे पास ब्लॉक हो जा रही है जब हमारे पास भारी भरकम ग्रुप आ रहा है। थर्ड पॉइंट के ऊपर आते हैं, electronic effect of the phenolic group, क्या ये सही है? बिल्कुल। इन दोनों में से ज्यादा कौन डोमिनेट कर रहा होगा ग्रुप्स को डेविएट करने के लिए? हमने बहुत सारे क्वेश्चंस किए ना ऐसे। OH करेगा बिकॉज वो ज्यादा इलेक्ट्रॉन रिच है, तो उसी के हिसाब से पूरा जो है वो सिस्टम जो है वो चलेगा। तो ए बी सी आपके पास सही आंसर हो जाएगा, डी गलत आंसर है, ठीक है। तो अगर आपने ए बी सी किया तो वेरी गुड, सही आंसर निकाला आपने। आगे चलते हैं नंबर वाई, ये आपके पास friedel क्राफ्ट का क्वेश्चन है 2019 JEE Main का। H C L anhydrous A L C L three, try करना है इसको, पॉज करिए फिर मैच करिए कि आपने सही निकाला या नहीं। तो यहाँ पे आपके पास सी एल जाएगा, एनहाइड्रस A L C L three आया, तो सिंपल सा friedel क्राफ्ट alkylation हो जाएगा, हेंस ऑप्शन नंबर ए सही आंसर बनके आ जाएगा। सही निकाला है तो वेरी गुड। आगे चलते हैं number Z, tertiary butoxide concentrated H two S O four आपको दिया गया है। तो टर्शरी ब्यूटॉक्साइड क्या करता है? ई टू एलिमिनेशन, तो यहाँ पे आपके पास ई टू एलिमिनेशन हो जाएगा। हटाइए इसको। वैसे ई वन सी बी भी प्रेफर्ड हो सकता है बिकॉज जो माइनस है वो भी आपके पास स्टेबल है। कंसंट्रेटेड एच टू एस ओ फोर एवं हीट कहाँ पे कटायन बनेगा ये समझना इंपॉर्टेंट है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहाँ बनाते हो तो वो गलत हो जाएगा बिकॉज हाइपर कॉन्जुगेशन ज्यादा है, लेकिन मीजोमेरिक डोमिनेट करेगा ना, वो तो माइनस एम दिखाएगा। इसलिए जो कटायन हमारे पास बनना चाहिए वो ज्यादा स्टेबल बन जाएगा इधर, एंड उसके बाद क्या हो जाएगा, नॉर्मल सा पैरा डेविएटिंग, पैरा एक्टिवेटिंग है ये, तो पैरा के ऊपर हमला हो जाएगा, सिक्स मेंबर रिंग बननी चाहिए, पैरा पोजीशन के ऊपर हमला होके ऑप्शन नंबर डी सही आंसर बन के आ जाएगा। लिख लीजिए भाई पॉज करके, अगर सही निकाला है तो वेरी गुड, सही निकालना भी चाहिए भाई, इतने सिंपल क्वेश्चन आ रहे हैं एग्जाम में, देख लो यार। नेक्स्ट Z1, क्या आप इसका आंसर मुझे कमेंट्स में बताओगे? इसका आंसर आप मुझे कमेंट्स में बताओगे? ट्राई करिए, पॉज करिए और कमेंट्स में आंसर लिखो क्या क्या है इसका, ठीक है। देखते हैं किस किस का सही होता है, ठीक है। आइए last question for the day, last question Z two C L two C. Like कर देना भाई वीडियो को, लाइक नहीं करोगे मैं डालना बंद कर दूंगा यार, ठीक है। मैं तो एक भी रुपये नहीं कमा रहा हूँ, इससे कुछ नहीं कमा रहा हूँ, ना ही मेरा कोई पेड कोर्स है, ठीक है। लाइक नहीं करोगे तो बंद कर दूंगा, सीधा सा फंड है। A L C L three anhydride, अच्छा कौन सी पोजीशन ज़्यादा स्टेबल कार्बोकैटायन देगा? ये, बिकॉज यहाँ पे आपके पास ज़्यादा हाइपर कॉन्जुगेशन होगा, उसके हिसाब से हमला होगा इस पैरा पोजीशन के ऊपर, हेंस जो फाइनल प्रोडक्ट बनना चाहिए वन टू थ्री। अगर आपने सही निकाला है तो वेरी गुड, ठीक है, ठीक ठाक क्वेश्चन था मेंस के हिसाब से, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। मेक श्योर वीडियो को लाइक कर देना, इसका आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए क्या है। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। ऑल द बेस्ट एवरीवन, जय हिंद।